क्या हाल चाल और कैसी चल रही है आपकी पढ़ाई? बिल्कुल मस्त हो? स्वास्थ्य स्वास्थ्य तुम लोगों का ठीक है? बताइए। तुम लोगों को तो खैर अच्छा ही रहता है, ख़राब मेरा होता है। मैं पता है बहुत सेंसिटिव टाइप में हूँ, तो अक्सर खांसी जुकाम बुखार मेरे को आता जाता रहता है। वो मेरा मतलब एक एक तरीके से वो मेरे लाइफ का एक पार्ट बन चुका है, ठीक है। <laughs> है ना। तो चलिए ठीक है, हम लोग क्या पढ़ रहे थे मैं थोड़ा सा देख लेता हूँ। ये 11th की क्लास है, ठीक है, 11th biology. Playlist पर सभी वीडियोस आपके अपलोड हो रहे हैं। 11th की बायोलॉजी हमें पढ़ना है, cell the unit of life, कोशिका जीवन का विज्ञान, ठीक है। Cell the unit of life थोड़ा सा रिकॉल करते हैं। इसके पहले हम लोगों ने क्या पढ़ा था बताइए बताइए बताइए, याद करिए। मेरी आंखें इधर हट रही, मतलब मैं याद कर रहा हूँ, है ना, इधर की तरफ जा रही। कोई भी व्यक्ति अगर इधर की तरफ जा रहा है इसका मतलब वो सोच के बता रहा है, याद करके बता रहा है। अगर मेरी आंखें इधर की तरफ जा रही है मतलब कुछ मैं झूठा बना करके बता रहा हूँ, बना बना करके बता रहा हूँ, ये याद रखना, ठीक है। माइनर सा डिफरेंस होता है, ठीक है। तो झूठ पकड़ने का, ठीक है, झूठ आप आसानी से पकड़ सकते हैं। तो पिछली क्लास में हम लोगों ने देखा था कि ए, सेल प्लाज्मा मेम्ब्रेन के बारे में, प्लाज्मा मेम्ब्रेन, प्लाज्मा मेम्ब्रेन में आप मुझे ये बताइए, लिपिड की लेयर होती है, ठीक है, उनका प्रमुख लिपिड कौन सा होता है? पहला क्वेश्चन आपसे। लिपिड की लेयर होती है, ठीक है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन में, लेकिन प्रमुख लिपिड कौन होता है, ये क्वेश्चन बताना है। एंड सिंगर एंड निकोलसन करके ऐसे वैज्ञानिक आए थे, तो उनका सन बताना है, वो किस सन में अपना कौन सा मॉडल प्रस्तुत किए थे, ये आपको नीचे कमेंट बॉक्स में जल्दी से कमेंट करके बताना है, ठीक है। चलिए, प्लाज्मा मेम्ब्रेन के बाद हमारा अगला टॉपिक आता है कोशिका भित्ति, जिसको बोलते हैं सेल वॉल, ठीक है। अगला टॉपिक क्या है, तो वो है कोशिका भित्ति, इंग्लिश में बोलते हैं इसको सेल वॉल, ठीक है। और अगर एनसीईआरटी की बुक देख लेते हैं तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन के बारे में क्या लिख रखा था, कोशिका झिल्ली। इसके पहले हम लोगों ने देखा था कोशिका झिल्ली के बारे में। आज हम लोग पढ़ने वाले हैं कोशिका भित्ति, एनसीईआरटी की बुक पेज नंबर 132, ठीक है, है ना। चलिए शुरू करते हैं। अब क्या होता है कि जो जीव द्रव्य झिल्ली होती है, क्या होता है सर, जो जीव द्रव्य झिल्ली होती है, ठीक है, उसके बाहर एक परत चढ़ी होती है, ठीक है, और वो मोटी परत होती है। इसमें लिख रखा है कि ये जो कोशिका भित्ति होती है ये किसमें किसमें पाई जाती है, ठीक है। तो कोशिका भित्ति जीवों में तो पाई नहीं जाती, जंतुओं में, ठीक है, ये कवक और पौधों में पाई जाती है, ठीक है।
और एक चीज आपको पता है कि जो शैवाल होते हैं वो भी पौधे ही होते हैं, है ना। शैवाल को, है ना, पौधों की कैटेगरी में रखा जाता है भैया। तो जो कोशिका भित्ति होती है, इसमें लिख रखा है पौधों की जीव द्रव्य झिल्ली के बाहर बाहर पाई जाने वाली, ठीक है। जो जीव द्रव्य झिल्ली रहती है किसके, कोशिका भित्ति कहां पर पाई जाती है, जीव द्रव्य झिल्ली के बाहर, जीव द्रव्य झिल्ली के बाहर पाई जाती है, ठीक है। अगर पूछा जाए ये कोशिका भित्ति, ये जो सेलवाल है, ये कैसी होती है, मुलायम होती है, लचकदार होती है, चमकदार होती है, कड़कदार होती है, तो कैसी होती है? ये दृढ़ निर्जीव आवरण होती है, ठीक है। ये क्या कैसी होती है सर? तो ये दृढ़ होती है और ये निर्जीव आवरण होता है। जो कोशिका भित्ति है, ठीक है, जो सेल वाल है वो दृढ़ होती है, दृढ़ बोले तो मजबूत होती है, और वो निर्जीव आवरण होती है, यानी कि नॉन लिविंग होता है वो, ठीक है, उसमें जीवन नाम की कोई चीज नहीं रहती है, ठीक है। आपको बता दें कि इसमें एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, ठीक है, क्या कोशिका भित्ति जंतुओं में पाई जाती है कि नहीं, बताइए। यहां पर मैंने आपको बता दिया कि जो कोशिका भित्ति होती है सर, वो जंतुओं के अंदर नहीं पाई जाती है, ठीक है, जंतुओं की जो सेल होती है उसमें नहीं पाई जाती है। तो किसमें पाई जाती है? वो पाई जाती है कवक में और पौधों के अंदर वो पाई जाती है, ठीक है। बताइए यहां तक आपको क्लियर है? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर पूछा जाए कवक की कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है, तो देखिए कासे होता है कवक और कासे होता है काइटिन, ठीक है। कवक की कोशिका भित्ति तो वो बनी होती है काइटिन की। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है। और पूछा जाए कि पादप की कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है, तो बताना है तुम्हें सेलुलोज की, ठीक है। कवक की पूछा तो काइटिन की, पादप की पूछा तो सेलुलोज की। और इसमें एक चीज और दे रखा है आपको, आपके एनसीईआरटी में ही दे रखा है। अगर शैवाल की पूछ लेता है बाई चांस कि सर शैवाल की जो कोशिका भित्ति होती है वो किसकी बनी होती है, तो एनसीईआरटी में साफ-साफ ये लिख के रखा है कि शैवाल की कोशिका भित्ति सेलुलोज गैलेक्टेंस मैनान्स, ठीक है, गैलेक्टेंस, मैनान्स, ठीक है, खनिज लवण व सेलुलोज की बनी होती है, ठीक है। तीन पॉइंट है हमारे पास इंपॉर्टेंट याद करने के लिए। एमसीक्यू में ऐसे ही क्वेश्चन बन जाता है कि बताइए जो कवक होता है, फंगस होता है, उसकी जो सेलवाल होती है, कोशिका भित्ति होती है, वो किसकी बनी होती है। और इसमें खनिज लवण में जो मुख्य होता है वो होता है कैल्शियम कार्बोनेट, ठीक है। वो सर क्या होता है, तो वो होता है कैल्शियम कार्बोनेट, ठीक है। किसके अंदर होता है, तो खनिज लवण के अंदर। ये चीजें हैं। और यहाँ पर मैं जो आपको पढ़ा रहा हूँ वो सारा कुछ एनसीईआरटी के बुक में लिख रखा है, मैं कोई अदर जगह से, अदर प्लेनेट से बुक लेकर के नहीं आया हूँ सर, ठीक है। बताइए यहाँ तक क्लियर है। अब आते हैं, ये तो पादप वगैरह हो गए, अब आते हैं कुछ बचे हुए पादप, जैसे ब्रायोफाइट, टेरिडोफाइट्स, एंजियोस्पर्म, जिम्नोस्पर्म, है ना। तो जो बचे हुए पादप यानी कि और जो पादप बच जाते हैं, पादप के कई, पूरा पादप जगत है भैया, है ना। बचे हुए पादप की जो कोशिका भित्ति होती है वो सेलुलोज, हेमी सेलुलोज, पेक्टिन व प्रोटीन की बनी होती है, है ना। यानी कि जो पादप बच जाते हैं, बचे पादप की जो कोशिका भित्ति होती है सर, तो वो सेलुलोज, ठीक है, हेमी सेलुलोज, पेक्टिन व प्रोटीन की बनी होती है, ठीक है। यहां तक क्लियर है? किसी को कोई दिक्कत है बताइए, बताइए। इसमें आपके एनसीईआरटी में एक डिफिनीशन लिख के रखी है, कोशिका भित्ति। भित्ति का मतलब क्या होता है? आवरण, भित्ति, दरवाजा, भित्ति, आवरण, आवरण आ रहा है, आवरण, भित्ति, है ना। कोशिका भित्ति कई प्रकार की होती है, ठीक है। मध्य पटलिका, प्राथमिक कोशिका भित्ति, द्वितीयक कोशिका भित्ति, तृतीयक कोशिका भित्ति। जब मैं 11th में पढ़ रहा था तो वहाँ पर मेरे को तीन प्रकार की कोशिका भित्ति बताई गई थी और वो मुझे आज भी याद हैं। जब मेरे को पता चला कि मेरे को पढ़ना है ये वाला, तो मैं तो अपनी नोट्स ही उठा लिया यार कि देख लेता हूँ। बात पता है क्या है, मैं नोट्स, नोट्स से, नोट्स में पूरा भरोसा क्यों नहीं होता, क्योंकि 11th में पढ़ता था तो मेरी इंग्लिश बहुत वीक थी, है ना। तो जब इंग्लिश वीक थी तो क्या हुआ कि गलत लिख देता हूं इसमें मैं। तो देखो इसमें आप लोग लिख सकते हैं, है ना, कि नवपादप कोशिका, ठीक है, नवपादप कोशिका की कोशिका भित्ति में स्थित प्राथमिक भित्ति में वृद्धि की क्षमता होती है, ठीक है। कोशिका भित्ति बनती कैसे अभी हम लोग डिस्कस करेंगे, बात करेंगे, ठीक है। तो जो प्राथमिक कोशिका भित्ति होती है उसमें वृद्धि की क्षमता होती है जो कोशिका के परिपक्वता के साथ घटती जाती है। कोशिका जितनी बड़ी होती जाएगी उतना उसको जो मतलब बढ़ने की जो क्षमता है वो घटती जाएगी, है ना। कोशिका जितनी बड़ी होगी उतनी वो घटती जाएगी, जितनी बड़ी होगी उतनी वो घटती जाएगी, ऐसे होता है इसमें, ठीक है। चलिए देखते हैं, अब समझते हैं कैसे हम लोग, ठीक है। मिटा दूं इसको मैं, क्योंकि अब बहुत अच्छा सा टॉपिक है, समझने वाला मेन टॉपिक अभी आता है, अभी तक तो कुछ नहीं था आपके पास, ठीक है। समझते हैं पहले तो कोशिका समझते हैं। सबसे पहले आप लोग देखे होंगे कि ऐसे करके कोशिकाएं बनी होती हैं, ये देखो, ये स्ट्रक्चर समझो पहले, एक दूसरे से जुड़ जुड़ करके, ठीक है। फिर फिर ये कोशिकाएं सर ऐसे बनेंगी नीचे से, खाली समझना है तुम्हें बस। ये देखो, ये देखो, ठीक है। फिर सेम टू सेम बिल्कुल ऐसे ही कोशिका का क्रम चलता जाता है, ठीक है, ऐसे ही कोशिका चलती जाती है। हमने अगर इस बीच वाली दोनों कोशिका को उठा लिया, ठीक है, दोनों कोशिका, हमने देखा कोशिका की भित्ति होती है और ये भित्ति अक्सर बाहर होती है। हमने प्लाज्मा मेम्ब्रेन पढ़ा, इसका मतलब ये है कि जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन हम लोग देखे थे वो इस भित्ति के अंदर की मेम्ब्रेन हम लोग देखे थे, ठीक है। ये देखो, ये किसकी मेम्ब्रेन है? ये सर प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, ये भित्ति की अंदर की मेम्ब्रेन थी, ठीक है। गोला गोला किए दे रहा हूं ताकि समझ लेना, ठीक है, समझ गए। इस भित्ति का निर्माण कैसे होता है? सबसे पहले इसमें क्या होता है, एक इसका निर्माण होता है, ठीक है, एक लाइनिंग का, ठीक है। इसको बोलते हैं मध्य पटलिका, इंग्लिश में बोलेंगे मिडिल लैमिला, ठीक है। सबसे पहले क्या होता है, कोशिका का जब निर्माण होता है तो सबसे पहले सर एक मध्य पटलिका का निर्माण होता है, ठीक है। हमने मान लिया ये बीच वाली लाइन कैसी थी, मध्य पटलिका थी। मध्य पटलिका के बारे में मैंने क्या लिख रखा, लिख के रखा है कि दो पास की कोशिकाओं की प्राथमिक कोशिका के बीच एक रचना पाई जाती है। अभी सभी समझा रहा हूँ, ठीक है। मध्य पटलिका, इसके बाद मध्य पटलिका के बाद क्या होता है, जैसे हमने देखा ये एक प्रकार से आपकी मध्य पटलिका का निर्माण है। कोशिका ऐसे आया, ये देखो स्ट्रक्चर ऐसे बनाना, क्योंकि सर ये कोशिका बना रहा है। मध्य पटलिका के बाद हमने देखा इसके दूसरी तरफ एक और कोशिका का निर्माण हो रहा है, ये देखो, ये देखो। और ऐसा ही नहीं कि ये उस तरफ ही हो रहा है, ये दोनों तरफ हो रहा है, क्योंकि उधर भी कोशिका इधर भी कोशिका है ना। सपोज that तुमको ऐसे रास्ते पर खड़ा कर दिया गया है, उधर भी आग जल रही इधर भी आग जल रही है, ठीक है, तुम क्या करोगे, ये देखो। और सर ये नीचे भी बनेगा ऐसा ही डायग्राम पूरा, क्योंकि ये आगे जाकर के यही स्ट्रक्चर सेल का निर्माण करेगा ना। अब देखो क्या होता है, मध्य पटलिका के बाद इसके अंदर जो लेयर आती है उसको बोलते हैं सर प्राथमिक कोशिका भित्ति, और इसी को मैंने आपको बताया इसमें वृद्धि की क्षमता होती है, प्राथमिक कोशिका भित्ति, प्राइमरी सेल वॉल। बिल्कुल सेंसिटिव टॉपिक है, ठीक है, इधर उधर दिमाग मत लगाना। प्राथमिक कोशिका भित्ति के बाद फिर क्या होता है, फिर कोशिका भित्ति का निर्माण। कोशिका सोचो तुम अपना घर बनाते हो, एक बार प्लास्टर मार लिए खत्म कर दिए। कुछ लोग तो ईंट का घर बना लेते उसी में रहने लगते, प्लास्टर भी नहीं करते हैं। तो, तो सबसे पहले तुमने घर के लिए ईंट बनाया, ईंट, ईंट क्या हुआ, मध्य पटलिका हुई। ईंट के बाद तुमने करवाया प्लास्टर, और प्लास्टर सर तुम्हारा घर बिल्कुल जंगल में है, बीचों बीच है, तो प्लास्टर तुम्हें दोनों तरफ से करवाना पड़ेगा, ठीक है, दोनों तरफ तुमने करवा दिया प्लास्टर। तो सर प्लास्टर क्या हुआ, प्राथमिक कोशिका भित्ति। तुम देखे प्लास्टर के बाद इसमें एक सफेद कलर का चूना पुतवा देते हैं, चूना पुतवाया तुमने, लेकिन यहाँ का चूना सर हरा था। और ऐसा तो है नहीं चूना तुम खाली अंदर अंदर पुतवा रहे हो भाई, बाहर भी पुतवाओगे, क्योंकि बाहर जब तुम्हारे लोग तुमसे मिलने आएंगे तो वो भी तुमको देखेंगे, बाहर से ही तो देख के आएंगे वो लोग, है ना। नहीं बोलेंगे बताओ कितना कंजूस आदमी है, तुम बाहर भी करवा दिए। ये देखो, समझना बहुत, मतलब ये बिल्कुल अच्छा टॉपिक है। इसके बाद प्राथमिक कोशिका हमने देखा लाल वाली है। इसके बाद प्राथमिक कोशिका के बाद फिर एक कोशिका भित्ति का आवरण होता है जिसको बोलते हैं द्वितीयक कोशिका भित्ति, ठीक है।
सेकेंडरी सेल वॉल, ठीक है सर, ठीक है। अभी देखना इसके स्ट्रक्चर कैसे बनेगा। ये सिट मेरे हाथ में लग गया। द्वितीयक कोशिका भित्ति। अब देखो द्वितीयक के बाद फिर इसमें तृतीयक कोशिका भित्ति का निर्माण होगा। बोलोगे यार कितनी कोशिका भित्ति बने, भाई साहब चूना पुतवाने के बाद तुम पुट्टी भी करवाओगे ना, कि बिना पुट्टी करवाते हो लगेगा दीवार यार खुरदुरी खुरदुरी लग रही, तो इसमें पुट्टी भी करवा दो, ठीक है। पुट्टी करने के बाद फिर पेंट करवाते हो, पेंट करने के बाद पसंद नहीं आए दूसरा पेंट करवा देते हो। यानी कि इसका मेन बेस क्या था? अगर इस चीज का हम मेन बेस देखें तो मेन बेस था सर इसका मिडिल लैमिला। तुम्हारे घर बनाने का मेन बेस क्या था? ईंट, ठीक है। ये क्या है सर? तो ये है आपकी तृतीयक कोशिका भित्ति, ठीक है, टर्टियरी सेल वॉल। इसी तरह करके इसमें पांच छह लेयर पाई जाती हैं, तीन कोशिका भित्ति तक लिमिट लिमिटेड है, ठीक है। तो ये जो मध्य पटलिका होती है, मिडिल लैमिला होती है। अब पूछोगे भैया कि ये स्ट्रक्चर क्या बनाता है? देखो ये स्ट्रक्चर है, हमने देखा ये, ठीक है। फिर देखो ये वाला स्ट्रक्चर मिल करके ये सेल बना लिया, ये वाला स्ट्रक्चर यहाँ मिल करके ये कोशिका बना लिया, फिर ये, ये देख लो, ये देखो ये सेल बन रही भैया, बताइए किसी को कोई दिक्कत? ये देखिए यही आगे जाएगी, यहां से ये मुड़ेगी, ऐसी कोशिका का आवरण फिर चलता रहेगा, फिर जा करके क्या बनाएगी सर? तो ये बना लेगी एक कोशिका। इधर वाला भी ऐसे जाएगी, ऐसे मुड़ेगी, ऐसे करके फिर सेल बना लेगी। ये कोशिका का जो आवरण है ये सेम टू सेम वैसे ही पूरा चलता रहेगा। ये देखो, ठीक है, ये देखो लाल पेन से प्राथमिक कोशिका भित्ति, ये जो है ये क्या है? मिडिल लैमिला है। इसके बाद ग्रीन पेन वाला द्वितीयक कोशिका भित्ति, फिर ब्लू पेन वाला तृतीयक कोशिका भित्ति। अब तुम्हें लगता है इस साइड भी बना? नहीं, इस साइड के बाद भी सर यही स्ट्रक्चर इसके इस साइड भी बनता है। प्राथमिक कोशिका भित्ति का आवरण इस तरफ भी बन बनने लगा। क्यों? क्योंकि इधर भी तो एक कोशिका बनेगी ना। बताइए, पूछो कैसे कोशिका बनेगी? ये देखो, हाँ, ये कोशिका का ये आवरण यहाँ पे बनने लगा। फिर ये इतना क्यों बना? क्योंकि इधर भी कोशिका बन रही है। बताओ, जो मैं समझाना चाह रहा हूं समझ गए ना? अब देखो क्या होता है, हमने ये आवरण बना दिया, समझा दिया कि ऐसे करके बनता रहता है, ठीक है। अब देखो क्या होता है कि भैया इस कोशिका से इस कोशिका में कुछ स्थानांतरण के लिए भी तो चाहिए। बताओ, इस कोशिका से इस कोशिका के बीच कुछ स्थानांतरण के लिए भी तो चाहिए, सामान वामान आना जाना हो। तो सर क्या होता है कि जो मध्य पटलिका होती है, क्या होती है? जो मध्य पटलिका होती है, मध्य पटलिका में पाया जाता है प्लाज्मोडेस्माटा, ठीक है, प्लाज्मोडेस्माटा। प्लाज्मोडेस्माटा क्या होता है? तो इस कोशिका में अगर कोई भी सामान है, इस कोशिका को उसकी क्या है, जरूरत है, तो वो कैसे जाएगा? इस कोशिका में इसकी कोई भी सामान है, उसकी जरूरत कहाँ है सर? तो उसकी जरूरत यहाँ पर है, तो कैसे जाएगा वो? अगर आपके घर में कोई मेहमान आ गया और वो मेहमान बोल रहे हैं मैं चाय पीऊंगा, आपके घर में चाय पत्ती है ही नहीं, तो क्या करोगे सर? बगल वाले घर से चाय पत्ती ले आओगे। लेकिन अगर तुम्हारे बगल में कोई घर ही नहीं है तो कहाँ जाओगे? नहीं जाओगे। तुम एक कोशिकी तो हो नहीं, तुम बहुकोशिकी हो, यानी कि तुम गांव में रहते हो, बहुत ढेर सारे घर रहते हैं आसपास, तुम गए तुरंत खटखटाए, मांग के चले आए, तुम तो मांग लाए, कोशिका कैसे मांगेगी भाई? कोशिका के पास कोई ए नुन्नू मुन्नू तो है नहीं, भेज देगी, ए नुन्नू ए मुन्नू जा चला जा, बगल वाली जो कोशिका है ना, कोशिका दादी, उसके पास सामान लेते हैं नहीं, आप तो ले आओगे ना, तो जो आपका स्थानांतरण आसानी से हो जाएगा ना। लेकिन इस कोशिका का स्थानांतरण कैसे होगा? तो इस कोशिका का स्थानांतरण होता है प्लाज्मोडेस्माटा के द्वारा। किसके द्वारा? प्लाज्मोडेस्माटा के द्वारा। तो आप लोग इसमें लिखना हो तो लिख सकते हैं, ठीक है। मध्य पटलिका अगर पूछा जाए किसकी बनी होती है तो बहुत ही अच्छा सा क्वेश्चन है। मध्य पटलिका कैल्शियम पेक्टेट की बनी होती है, Calcium pectate. Middle lamella is made by calcium pectate. Middle lamella के बारे में आप लोग अगर लिखना चाहेंगे तो क्या लिखेंगे? इसमें लिख रखा है कि दो पास की कोशिकाओं की प्राथमिक कोशिका भित्ति के बीच की रचना होती है, उसे बोलते हैं मिडिल लैमिला, मध्य पटलिका। यानी कि दो पास की जो प्राथमिक कोशिका भित्ति होती है उसके बीच की रचना को बोलते हैं मिडिल लैमिला। जैसे ईंट, के ऊपर जब आप प्लास्टर कर देते हैं दीवार में दोनों तरफ से, तो बीच का जो ईंट बचता है उसको बोलते हैं मिडिल लैमिला, ठीक है। तो इसको बोलते हैं मिडिल लैमिला। इसमें लिख लीजिए, दो पास की कोशिकाओं की प्राथमिक कोशिका भित्ति के बीच एक रचना पाई जाती है जिसे मिडिल लैमिला कहते हैं। यह दो कोशिकाओं को जोड़ने में सीमेंट की तरह काम करती है। ये क्या करती है? दोनों कोशिकाओं को आपस में जोड़ने के लिए, ठीक है। ये देखिए, ये ब्लैक वाला पॉइंट है, सब कोशिकाएं आपस में क्या हुई है? जुड़ी हुई है। किसके द्वारा? मिडिल लैमिला के द्वारा। सीमेंट की तरह काम करती हैं ये, ठीक है। अभी और है इसमें, सीमेंट की तरह काम करती हैं। कोशिका भित्ति के विकास के समय सबसे पहले मध्य पटलिका का ही विकास होता है। अगर कहीं पर भी किसी भी सेल के अंदर सेल वाल का निर्माण हो रहा है तो उसके अंदर सबसे पहले सर मिडिल लैमिला का ही निर्माण होगा और किसी का निर्माण हो ही नहीं सकता, क्योंकि उसी से तो आधार है। अगर तुम घर बनाओगे तो तुम क्या सीमेंट बालू से घर बना डालोगे? नहीं बना पाओगे ना, ईंट तो लाना ही पड़ेगा ना भाई, बता ना, ईंट तो लाना पड़ेगा ना, बताइए ना, नहीं बता रहे। <laughs> तुम लोग यार कमेंट करके कमेंट नहीं करते हो, सच में बहुत दुख होता है मेरे को, इतना मेहनत करता हूँ तुम लोग के लिए, ना कमेंट करो ना लाइक करो, मैं बहुत फ्रस्ट्रेशन में चला जाता हूँ कभी कभी सोच सोच के। बताओ, ईंट लाना पड़ेगा ना, तो सिर्फ ऐसे ही चला जाता है सर, बिना ईंट के बना लोगे? कुछ बोलेंगे भैया हम तो बिना ईंट का घर बना ले, कैसे बनाओगे? बोला झोपड़ा बना लेंगे, झोपड़ा मार देंगे बेटा तुम्हारे खोपड़ा में हो जाएगा तुम्हारा झोपड़ा, हट नालायक, बिना ईंट के घर बनाएगा है? कौन सा इंजीनियर है तू? मैं बोले भैया मैं तो इंजीनियर नहीं, मैं तो डॉक्टर हूँ। है तो डॉक्टर है, क्या बात करता है भाई, क्या बात करता है। <laughs> इस मिडिल लैमिला को, वो सॉरी प्लाज्मोडेस्माटा को बोलते हैं जीव द्रव्य तंतु। क्या बोलते हैं? जीव द्रव्य तंतु। लिखना चाहो तो लिख लेना, ठीक है। इसमें लिख लिया, कोशिका भित्ति के विकास से सबसे पहले क्या होता है सर? मध्य पटलिका का निर्माण होता है। मध्य पटलिका कैल्शियम पेक्टेट, और एक पॉइंट और इंपॉर्टेंट है, कैल्शियम पेक्टेट और मैग्नीशियम पेक्टेट से मिलकर के बना होता है, ठीक है। कैल्शियम पेक्टेट और मैग्नीशियम पेक्टेट। मैंने बोला मध्य पटलिका बहुत ही ज्यादा स्ट्रांग होती है, सीमेंट की तरह काम करती है। कैसे बोल दिया मैंने इसको? सीमेंट की तरह, सीमेंट की तरह। एग्जाम्पल समझ लो, जैसे एक है आपके पास कच्चा आम, ठीक है। कच्चा आम क्या होता है? बहुत ही ज्यादा कठोर होता है। और सर एक आपके पास है पक्का आम, वो क्या होता है सर? वो मुलायम होता है। क्यों? क्योंकि कच्चा आम में मध्य पटलिका बिल्कुल खड़ी रहती है, जुड़ी हुई, ठीक है। मध्य पटलिका उसके अंदर रहती है, उसकी जो सेलवाल होती है, कोशिका भित्ति होती है, उसके अंदर मध्य पटलिका मिडिल लैमिला रह, रहती है, तब जाकर के वो कच्चा आम कठोर होता है। लेकिन जब आम को पका दिया जाता है तो मिडिल लैमिला मतलब बिल्कुल से मर जाती है। और जब वो मर जाएगी तो मुलायम हो जाएगा, फिर तो ये कोशिका भित्ति तुम्हारी मुलायम लोचदार है ही ना, पहली दूसरी तीसरी, ठीक है, ऐसे करके। प्लाज्मोडेस्मेटा क्या होता है, इसमें कुछ नलिकाएं, मध्य पटलिका कुछ से नल कोशिकाएं ढीली, हाँ बिल्कुल, तो इसी के कारण क्या होता है, कोशिकाएं आपकी ढीली हो जाती हैं, ठीक है। चलिए, कोशिका भित्ति यदि आप देखना चाहें तो इसका काम क्या होता है, ये अत्यधिक जटिल संरचना वाली होती हैं, ठीक है। कोशिका भित्ति, इनका काम होता है कि सुरक्षा प्रदान करना पहले तो, और आदान प्रदान करना, कोशिका से सामान को आदान प्रदान करना किसका काम होता है, तो सर वो होता है सेल वॉल का काम, कोशिका भित्ति का काम, ठीक है। तो प्राथमिक कोशिका भित्ति के बारे में आपके बुक में तो नहीं दिया हुआ है, बुक में तो भाई इतना ही खत्म कर दिया है बस, जो आसपास के कोशिका द्रव्य को जोड़ता है। हाँ, इसके अंदर, इसके अंदर क्या भरा हुआ है सर, इसके अंदर भरा हुआ है कोशिका द्रव्य। कोशिका द्रव्य को सर कौन जोड़ रहा है आसपास में, सेल फ्लूइड, साइटोप्लाज्म बोलते हैं इंग्लिश में। कोशिका द्रव्य को कौन जोड़ रहा है सर, वो तो जोड़ रहा है प्लाज्मोडेस्माटा, है ना, जीव द्रव्य तंतु हिंदी में बोलते हैं, ठीक है। बस हो गया, खत्म कर दिया तुम्हारे बुक में। लेकिन अगर प्राथमिक कोशिका भित्ति के बारे में लिखना चाहो तो पॉइंट आउट करके आप लोग लिख सकते हो, मेरे को बोलने में कोई आपत्ति नहीं है, मेरे को बहुत अच्छा लगेगा यदि आप लोग पढ़ोगे तो, ठीक है। इसमें लिख लीजिए कि यह कोशिका की सबसे बाहरी परत होती है। प्राथमिक कोशिका भित्ति केवल सेलुलोज की बनी होती है तथा यह पतली, कोमल, लोचदार तथा पारगम्य होती है। पारगम्य का मतलब भैया इससे आसानी से आर पार आया जा सकता है। लेकिन जो मैं तुम्हें एग्जाम्पल दे रहा था ईंट, ईंट से ऐसा तो है नहीं उस पार कोई लेटा है, तुम इधर से गए ईंटा मतलब दीवार में, ईंट की दीवार से ऐसे घुस के उस पार निकल गए, नहीं ना, उस पार तो केवल बेटा एक ही लोग निकल सकता है, वो क्या है, वो है भूत। डरना मत, क्योंकि ये रात में लेक्चर भी मैं शूट कर रहा हूँ। ना कितना बज रहा है देखो टाइम, ग्यारह बज रहे हैं अभी, है ना <laughs> है ना। तो क्या होता है, कोशिका भित्ति सेलुलोज की बनी होती है प्राथमिक, यह पतली, कोमल, लोचदार तथा पारगम्य होती है। कवकों तथा ईस्ट की कोशिका भित्ति काइटिन की बनी होती है, ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। अब द्वितीय कोशिका भित्ति हेडिंग डाल के लिख सकते हो आप लोग, ठीक है, कि यह प्राथमिक कोशिका भित्ति के ठीक नीचे पाई जाती है। कहां पर सर? तो यह प्राथमिक कोशिका भित्ति के ठीक नीचे पाई जाती है। यह कोशिका भित्ति की, यह प्राथमिक कोशिका भित्ति की अपेक्षाकृत मोटी होती है, ठीक है। द्वितीय कोशिका भित्ति परिपक्व कोशिकाओं में पाई जाती है, जो मैच्योर सेल होती है उसमें सेकेंडरी सेल वॉल पाई जाती है। द्वितीयक कोशिका भित्ति सेलुलोज, पेक्टिन तथा लिग्निन से बनी होती है। ये सभी प्रकार कोशिका भित्ति को मजबूती प्रदान करते हैं, ठीक है।
कोशिका भित्ति क्या होती है? कोशिका भित्ति को सुरक्षा, मजबूती प्रदान करती है। फिर आता है सर तृतीयक कोशिका भित्ति। तृतीयक कोशिका भित्ति है अना अनावृत बीजी पौधे, ठीक है, अनावृत बीजी पौधे की दारू वाहिकाओं, दारू वाहिनिकाओं जिसको बोलते हैं ट्राइकॉट्स, ठीक है, दारू वाहिनिकाओं में दारू रू नहीं, ठीक है, में द्वितीयक कोशिका भित्ति के अंदर तीसरी परत पाई जाती है जिसे तृतीयक कोशिका भित्ति कहते हैं। ये काफी पतली होती है और अंदर इसमें अधिक उभार होते हैं। तृतीयक कोशिका भित्ति जाइलम नामक पदार्थ से बनी होती है, जाइलन। तृतीयक कोशिका भित्ति किससे बनी होती है? जाइलन। जाइलन नामक एक सब्सटेंस होता है उससे बनी होती है, टर्टियरी सेल वॉल, ठीक है सर। तो ये था आपका सेल वॉल। सिंगर एंड निकोलसन ने मॉडल प्रस्तुत किया था 1972 के अंदर। क्या प्रस्तुत किया था? सिंगर एंड निकोलसन का मॉडल 1972 के अंदर। इसको आप लोग बना रहे हो, लिख रहे हो, बताइए जल्दी से। इसको अपने कॉपी में नोट करना हो तो लिख लो यार, है ना। और नोट्स बना करके आप लोगों को बताया ही हूँ कि नोट्स बना करके इंस्टाग्राम में भेजना है, ठीक है। अगर नोट्स इंस्टाग्राम में भेजोगे तो इनाम के हकदार हो जाओगे तुम। मिटाऊं? इतना अच्छा बन गया, मिटाने का मन नहीं कर रहा, लगता है इसके साथ एक मैं फोटो खींच लूँ इंस्टाग्राम में लगाने के लिए, है ना। <laughs> कभी कभी मैं भी इंस्टाग्राम चला लेता हूँ, तुम लोगों के मैसेज पड़े रहते हैं ढेर सारे। ये मत कहो खुदा से मेरी मुश्किलें बड़ी हैं, इन मुश्किलों से कह दो मेरा खुदा बड़ा है। देखो मैं यहाँ पे तुम्हें पढ़ाने नहीं आया हूँ, एक बात याद रखना कि मैं यहाँ पर तुम्हें पढ़ाने नहीं आया हूँ, मैं यहाँ पर तुम्हें सिखाने आया हूँ और खुद सीखने के लिए आया हूँ, ठीक है। आता है एंडो मेम्ब्रेन, मेम्ब्रेनेशन। अगला पॉइंट क्या है भाई? अरे अगला पॉइंट <laughs> अगला पॉइंट है अंतः झिल्लिका तंत्र। वाह भाई, एनसीईआरटी का अगला पॉइंट है आपका अंतः झिल्लिका तंत्र, एंडोमेम्ब्रेनस सिस्टम, यही है ना? हाँ, सर एंडोमेम्ब्रेनस सिस्टम के बारे में हम लोग बात करेंगे। एनसीईआरटी का पॉइंट है, इसमें लिखा होता है कि अब कोशिका के हम लोग देख लिए भैया, कोशिका की दीवार भी पढ़ लिए, कोशिका के बाद क्या पढ़ लिया, अब देखते हैं कोशिका के अंगक कौन कौन से पाए जाते हैं। ठीक है, हमने देखा है ये प्रोकैरियोटिक की सेल तो है नहीं, ये यूकैरियोटिक है। ये क्या है, ये डेवलप कोशिका है। ठीक है, तो इसमें सभी अंगक क्या होते हैं, इसमें झिल्लीदार अंगक पाए जाते हैं। अंगक के कार्य एक दूसरे से जुड़े रहते हैं। इसमें क्या होता है सर, सबसे पहले इसमें झिल्लीदार अंगक पाए जाते हैं और सभी अंगक के कार्य एक दूसरे से जुड़े रहते हैं। ठीक है, जो सेल है, जो कोशिका है, उसमें ऑर्गन्स पाए जा रहे हैं। सेल ऑर्गन नहीं, सॉरी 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 ऑर्गेनल्स पाए जा रहे हैं, सेल ऑर्गेनल्स पाए जा रहे हैं। और वो सेल ऑर्गेनल्स एक दूसरे को काम कर रहे हैं, एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। जैसे आप लोग जुड़े हुए अपने फैमिली से, अपने मदर से, अपने फादर से, अपने वाइफ से, और वाइफ जुड़ी हुई अपने हस्बैंड से। ठीक है, इसी तरह सेल के ऑर्गन भी आपस में एक दूसरे से जुड़े होते हैं। इसके अंदर, इस तंत्र के जो अंतर्गत जितने भी ऑर्गन होते हैं वो होते हैं अंतःप्रद्रव्यी जालिका, सबसे पहले आता है। ये सी, सीरियल है, ठीक है, अंतःप्रद्रव्यी जालिका। अंतःप्रद्रव्यी जालिका के बाद सर आता है गाल्जी काय, गाल्जी काय के बाद आता है सर लयन काय, और सर लयन काय के बाद आता है सर रिक्तिका। एम राइट? देखिए सर, अंतःप्रद्रव्यी जालिका, गाल्जी काय, लयन काय व रिक्तिका अंगक। रिक्तिका को एक और नाम से जानते हैं रस धानी है। इसका काम क्या होता है, पानी को इकट्ठा करना, स्टोर कर लेते हैं ये वाटर को। ठीक है, तो सर ये होता है। तो ये सीरियल है और ये सीरियल याद करना होता है। ठीक है, अंतःप्रद्रव्यी जालिका काम करेगी तो काम चलेगा गाल्जी काय का, और गाल्जी काय काम करेगा तो लयन काय का। लयन काय मतलब अगर रसरिक्तिका काम कर रही तो इसका भी काम चल रहा है, और अगर लयन काय काम कर रहा है तो गाल्जी काय, गाल्जी काय तो ये काम कर रहा है ना, मतलब एक दूसरे से आपस में जुड़े हुए होते हैं। ठीक है, तो ये सीरियल आपको याद करना होता है। ए, एक बार नीट में पूछा गया था, नीट शायद 2017 के अंदर ये क्वेश्चन आया था ए, कि जो झिल्लीदार अंतः झिल्लिका तंत्र के अंदर कितने अंगक पाए जाते हैं, उनके नाम दिया हुआ था, सीरीज मिलाना था, ये उल्टे पुल्टे लिखे हुए थे। सबसे पहले अंतःप्रद्रव्यी जालिका, गाल्जी काय, लयन काय, रिक्तिका, चार सीरीज होते हैं, ठीक है, बताइए। इसके बाद सूत्रकणिका, माइटोकॉन्ड्रिया, हरित लवक व पराक्स पराक्सीसोम के कार्य उपर्युक्त अंग से संबंधित नहीं होते, इसलिए इन्हें अंतःझिल्लिका तंत्र के अंदर नहीं रखा जाता। जो पराक्सीसोम होते हैं, माइटोकॉन्ड्रिया वगैरह होते हैं, उनका जो कार्य होता है वो इसके अंतर्गत नहीं होता, वो पूरा कमवा उनका अलग रहता है कोशिका में, ठीक है, तो इसलिए उनको इस अंगक के अंदर नहीं रखा गया है, ठीक है सर। बताइए, ये था आपका एंडोमेम्ब्रेनस सिस्टम। अब क्या करना है, अब फाइनली मेरे को, हमको मतलब अंतःप्रद्रव्यी जालिका, गाल्जी काय के बारे में, लयन काय के बारे में, रिक्तिका के बारे में, तीन चीज, चार चीज़ों के बारे में पढ़ना पड़ेगा, ठीक है सर। पहले मुझे लगता है इसका पूरा लेक्चर कर देते हैं, एक दो तीन चार, चार बहुत हो जाएगा ना पढ़ पाओगे तो। सर एक काम करते हैं, आज हम लोग एंडो, इसको इंग्लिश में बोलते हैं एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम पढ़ लेते हैं, और इन तीन चीज़ों को हम लोग क्या करेंगे, नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे, नेक्स्ट क्लास में इसको पढ़ेंगे, ठीक है। चलिए फाइनली आज हम लोग पढ़ने वाले हैं अंतःप्रद्रव्यी जालिका के बारे में, ठीक है सर। अंतःप्रद्रव्यी जालिका, सबसे पहली बात आती है अंतःप्रद्रव्यी जालिका की खोज। तो 1945 में एक वैज्ञानिक आते हैं के आर पोर्टर, हिंदी में भी वही है, ठीक है। 1945 के अंदर एक वैज्ञानिक आते हैं के आर पोर्टर नामक वैज्ञानिक, जो अंतःप्राद अंतःप्रद्रव्यी जालिका की खोज करते हैं, जिसको बोलते हैं एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, इंग्लिश में बोलते हैं एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ठीक है। आइए हम लोग एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम को थोड़ा सा गूगल करके देख लेते हैं इसके बारे में। इस समय चैनल पर व्यूज़ बहुत डाउन चल रहे हैं, बहुत ज़्यादा, मैं बहुत फ्रस्ट्रेट टाइप में हो गया था, हो गया क्या अभी हूँ। और आप लोग किसी से कहना नहीं तो एक बात बताऊँ मैं आप लोग को, मेरी मेडिसिन भी चलती है, ठीक है, मूड डिसऑर्डर की, ठीक है सर। ये हम लोगों ने देखा कि जैसे ये एक कोशिका है, ये उसका न्यूक्लियस है सर, इसी न्यूक्लियस से जुड़ी हुई कुछ ऐसी संरचनाएं होती हैं, ये देखो कुछ ऐसी संरचनाएं होती हैं, इन्हीं को बोलते हैं एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम दो प्रकार की होती है। एक देखो, एक रचना के अंदर क्या होता है, ये देखो पाया गया है, मतलब अब ये कैसा होगा बताओ, ये खुरदुरा होगा चिकना होगा? बता दिए भैया ये तो खुरदुरा है, है ना, बिल्कुल बालू की तरह ये खुरदुरा है। ये क्या है हमारा, ये न्यूक्लियस, इसके अंदर क्या भरा हुआ है, क्रोमोसोम वगैरह, ठीक है। ये क्या है हमारी, ये सेल है। सेल के अंदर जो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम पाए जाते हैं, इसके बारे में एनसीईआरटी लिख रखा है आपका कि यूकैरियोटिक कोशिकाएं, प्रोकैरियोटिक के अंदर तो ये पाएगा ही नहीं, ठीक है। तो यूकैरियोटिक कोशिकाओं के कोशिका द्रव्य में चपटे आपस में जुड़े थैली युक्त छोटी नलिकावत छोटी नलिकावत जालिका तंत्र बिखरा रहता है। छोटी क्या होता है, नलिकावृत एक जालिका करके, जालिका करके है ना, जालिका तंत्र बिखरा हुआ होता है, इसी को हम लोग बोलते हैं एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। एंड अगर देखा जाए types of E R, E R के नाम से जानते हैं, अगर आप गूगल में ई आर डालोगे ना तो बता देगा types of E R, endoplasmic reticulum. तो दो प्रकार के होते हैं, पहला होता है smooth, smooth endoplasmic reticulum and second होता है rough, rough endoplasmic reticulum. Smooth बोले तो चिकनी अंतःप्रद्रव्यी जालिका और रफ बोले तो खुरदुरी अंतःप्रद्रव्यी जालिका। तो देखो हमने पढ़ा है इसी चैप्टर में, मैंने आपको बताया है राइबोसोम के बारे में। राइबोसोम क्या होते हैं? प्रोटीन फैक्ट्री होते हैं, ठीक है, प्रोटीन बनाते हैं। रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में फाउंड पाया जाता है, ठीक है, क्या? तो सर पाया जाता है राइबोसोम। अगर रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में राइबोसोम पाया जा रहा है तो इससे हम साफ से कह सकते हैं कि रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के अंदर प्रोटीन का निर्माण हो रहा है। इसके अंदर क्या हो रहा है सर? तो इसके अंदर प्रोटीन का संश्लेषण हो रहा है कि नहीं, बताइए। रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की बाहरी दीवार ये रफ क्यों होती है सर? ये रफ इसलिए होती ही है क्योंकि ये प्रोटीन का निर्माण कर सके, राइबोसोम इसके अंदर हो। और अगर पूछा जाए ई आर जो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होती है ना, उसकी जो झिल्ली होती है वो किसकी बनी होती है? तो ई आर की जो झिल्ली होती है वो प्रोटीन व ग्लाइकोलिपिड की बनी होती है, ठीक है, प्रोटीन व ग्लाइकोलिपिड की बनी। पूछे अगर आपसे क्वेश्चन कि endoplasmic reticulum membrane made by, then you answer them, the endoplasmic reticulum membrane made by protein and glycoprotein, ठीक है, बताइए। और इसमें क्या है, अब बस यही है कि भाई चिकनी वाले के अंदर क्या होता है, चिकनी वाले के अंदर चिकनी क्यों होती है? क्योंकि सर राइबोसोम नहीं पाए जाते हैं, ठीक है। प्रोटीन संश्लेषण व स्रावण के सक्रिय में भाग लेती है कौन? ई आर एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। और जो स्मूथ वो सॉरी रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम प्रोटीन का संश्लेषण और स्रावण करती है, ठीक है। स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम क्या करती है? प्राणियों में लिपिड संश्लेषण में भाग लेती है, लिपिड का निर्माण करती है, ठीक है, ठीक है सर। तो किसमें भाग ले रही है? तो वो भाग ले रही है आपकी लिपिड संश्लेषण के अंदर, वो भाग ले रही है, और ये भाग ले रही है आपके प्रोटीन संश्लेषण के अंदर, ठीक है। लिपिड संश्लेषण बोले तो स्टेरॉइडल हार्मोन्स के निर्माण करने में भाग ले रही है कौन? ई आर। ई आर में कौन सी वाली ई आर है ना, अगर पूछे भाई कौन सी है ना, तो कौन सी वाली ई आर, तो बताओगे स्मूथ वाली ई आर, ठीक है। बस आपके बुक में तो भाई इतना ही था। इसके बाद ये तुरंत गाल्जी काय की फोटो बना दिया है। स्टेरॉइडल हार्मोन्स चिकने अंतःप्रद्रव्यजालिका में होते हैं। अगर पूछा जाए स्टेरॉइडल हार्मोन्स किसमें होते हैं, तो चिकने अंतःप्रद्रव्यजालिका में होते हैं। हम्म, बस हो गया, सही कहना, इतना ही है, यहाँ पर भी इतना ही लिखा है। अब सेकंड पॉइंट आता है गाल्जी काय, लयन काय, फिर रिक्तिका पेरिसोम आ गया, रिक्तिका प्लास्टिड है भाई, वैक्यूल कहाँ चला गया, बहुत कुछ पढ़ना पड़ जाता है यार, है ना। सोचो कितने जीवन में कितना पढ़ना पड़ता है। पता है शिक्षा का मतलब क्या होता है? शिक्षा जब आप पढ़ते हो ना तो उससे आपका दिमाग काम करता है। शिक्षा का मतलब नौकरी पाना नहीं होता है, ठीक है, ये, ये मत बोलना कभी कि शिक्षा का मतलब नौकरी पाना होता है। शिक्षा का मतलब एक अच्छा व्यक्ति बनना होता है, ना कि नौकरी पाना, ठीक है। चलिए फाइनली आज की क्लास यहीं तक रखते हैं और फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए अच्छे से पढ़ते रहिए। कोई दिक्कत हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना। मेरा क्वेश्चन है, क्वेश्चन ये है, आ क्वेश्चन का जवाब जरूर देना, नहीं बहुत मारूंगा, घुस के मारूंगा वहीं पे, वहीं पे बेटे घुस के मारूंगा, कुछ कर नहीं पाओगे तुम, ठीक है, वहीं पे, वहीं पे घुस के मारूंगा, याद रखना। बताओ जल्दी क्वेश्चन बताओ, अरे सॉरी आंसर बताओ। आप पूछो भैया क्वेश्चन तो पूछो, ओ बे क्वेश्चन नहीं पूछा क्या, पूछ रहा हूँ बस। क्वेश्चन है मिडिल लैमिला मध्य पटलिका किसकी बनी होती है? नीचे जवाब चाहिए, नीचे जवाब चाहिए, कमेंट बॉक्स में जवाब चाहिए, ठीक है। चलो ठीक है, आज के लिए फिर यहीं तक। पढ़ते रहो, मेहनत करते रहो। Wish you all the best, thank you.